आज हम दो तरह के फ्लावर के बारे में डिस्कस करेंगे इस्टेमिनेट और पिस्टिलेट चुकि लास्ट वीडियो में हमने बताया था जो फ्लावर का डियाग्राम बताया था इस्टेमिन्स फ्लावर का मेल पार्ट होता है और पिस्टिल फ्लावर का फ्लावर का फ्लावर होता है तो प्राया हम देखते हैं कि flowers के जो types होते हैं अगर वो unisexual है तो male flower है या female flower है इसके बारे में जानना है flower अगर male होगा तो उसमें stamin होगा तो उसको हम लोग staminate कहेंगे flower अगर female होगा तो उसमें pistil होगा तब ऐसे flower को हम लोग पिस्टिलेट फ्लावर के नाम से जानते हैं इंगलिस हम लोग इसको कह सकते स्टेमिनेट फ्लावर का मतलब हो गया flowers those flowers contain stamin it means stamin योक्त male flower को हम staminate कहेंगे और पिस्टिलेट फ्लावर को नाम से जानते हैं यहां पर दो तरह के फ्लावर की चर्चा हो गई फिर से हम रिपीट कर देना चाहेंगे जिस यूनिसेक्सवल मतलब एक लिंगी पोस्प में स्टेमिन्स होते हैं केवल स्टेमिन्स तब ऐसे फ्लावर को हम लोग इस्टेमिनेट कहते हैं स्टेमिन्स का मतलब हो गया पूंके सर पूंके सर का मतलब हो गया का मेल पार्ट और जिस फ्लावर में पिस्टील होते हैन् Venice को समझ लिया stamen containing male unisexual flower is called staminate मतलब stamen योक्त, male, नर, एक लिंगी पुस्प को हम लोग staminate कहेंगे और पुना pistillate flower को हम लोग क्या कहेंगे Pistil contains female unisexual flower is called pistillate flower इसको अच्छे से याद कर लीज़ ध्यान में रख लीज़, अगर लिखना चाहते हैं तो आप इसको लिख भी सकते हैं मतलब फिर से हम रिपीट कर देना चाहेंगे stamen containing male unisexual flower is called staminate in Hindi stamen योक्त, मतलब पुंकेसर योक्त, नर पुस्प नर एक लिंगी पुस्प को हम लोग staminate कहेंगे और pistil contain female unisexual flower is called pistillate यानि pistil योक्त, जायांग योक्त, मतलब पुस्प जो की एक लिंगी होते हैं ऐसे flower को हम लोग क्या कहेंगे pistillate flower कहते हैं ओके, फिर अगली बात अगले वीडियो में